हेलो गर्ल्स, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग ठीक होंगे। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना। आज का वीडियो है पहला वीडियो हमारे चैनल पे, तो सॉरी जो भी मिस्टेक हो मिस्टेक हो आप लोग माफ़ करना। पहला वीडियो थोड़ा नर्वसनेस है। तो period के समय होता है हैवी फ्लो, दिन रात के लीकेज से अगर समस्या से बचाएगा आपका आपको ये है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। तो मैं आप लोग को पता है period में कितनी तरह की समस्याएं होती हैं, ये आप किसी भी लड़की से पूछ सकते हैं। अधिकतर लोग इसे सिर्फ मूड स्विंग से जोड़कर देखते हैं, लेकिन यही मायनों में period मूड स्विंग से काफ़ी ज़्यादा है। न सिर्फ क्रैम्प्स और वजाइनल डिस्कम्फर्ट इस दौरान महिलाओं को परेशान करता है, बल्कि भी एक लीकेज की बात करें तो ये भी महिलाओं को बहुत ज़्यादा परेशान करता है। लेकिन रात को इसका खतरा सबसे ज़्यादा होता है। सोते समय तो लीकेज की समस्या और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि वजाइनल ब्लड इस वक्त हिप्स के जरिए लीक हो रहता है। ऐसी कितनी ही महिलाएं होती हैं जिन्हें period के समय ठीक से नींद भी नहीं आती, क्योंकि वो सेफ और कंफर्टेबल महसूस नहीं करती हैं। लीकेज की परेशानी दिन भर ऑफिस के काम के दौरान भी हो सकती है। अगर आपको ट्रेवल करना है तब भी period एक डिस्कम्फर्ट लेकर आता है। पर अगर आपको period से जुड़ा कोई ऐसा हैक मिल जाए जिससे आप लीकेज की समस्या से काफ़ी हद तक कम हो जाए तो आप क्या कहेंगे? हाल ही में एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें period लीकेज से बचने के लेकर आसान तरीका बताया गया। इसमें कुछ पैड प्लेसमेंट का तरीका बताया गया है। आपको क्या करना है, अगर आपको हैवी फ्लो की समस्या होती है तो हर बार period के दौरान ब्लड लीक होता है तो एक नहीं बल्कि दो पैड्स पर भरोसा करें। ये आपके कंफर्ट का भी ध्यान में रखेगा और साथ ही साथ परेशानी भी कम करेगा। आपको दो पैड्स लेने हैं और अपनी पेंटी में एक नॉर्मल तरीके से लगाना है, यानी वर्टिकल जैसे आप हमेशा लगाते हैं। दूसरे पैड को आप हिप्स के एरिया में हॉरिजॉन्टल तरीके से लगाना है। इसकी प्लेसमेंट ऐसी होनी चाहिए कि आपका हिप क्रैक के नीचे का एरिया कवर हो जाए। बहुत लोग समझ सकते हैं। आपको पीछे के साइड पैड को उल्टा साइड, एक सीधा पैड लगाना है फिर एक उल्टा, मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी। इस दूसरे पैड का एक ही काम और एक ही आपके हिप्स के जरिए लीक होने वाले ब्लड का रोका जा सकता है। ध्यान रहे कि इसका प्लेसमेंट ऐसा ही होना चाहिए जैसी तस्वीर में दिखाई जा रही है। यहाँ पे period लीकेज का सबसे बड़ा कारण ये होता है कि हैवी फ्लो के दौरान आपको पेट का प्लेसमेंट बदल दिया जाता है। ऐसी पेंटी की जगह आप खिसकने की वजह भी हो सकती है। अगर बात लीकेज की करें तो इसे लेकर हम बहुत सारी बातों को ध्यान में रख सकते हैं। जैसे अगर आपको लीकेज की समस्या हमेशा ही होती है तो period पैंटी का इस्तेमाल कीजिए, जो period पैंटी आती है, और आप मेंस्ट्रुअल कप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन गांव की लड़कियां थोड़ा सा डरती हैं। हाँ, मैं भी गांव की, मैं भी थोड़ा सा मेंस्ट्रुअल कप से डरती हूँ कि कहीं अंदर ना चला जाए, ना हो जाए। अभी मैं कभी भी यूज नहीं की। पैंटी को हमेशा सही जगह प्लेस करें। अगर आपको हैवी फ्लो होता है तो मैक्सी पैड्स इस्तेमाल करें।
मेंस्ट्रुअल कप और टैम्पोन का इस्तेमाल आपके period लीकेज की समस्या को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। मैंने भी वीडियो देख के बहुत ज़्यादा रिसर्च किया है तो उसमें पता चला है मेंस्ट्रुअल कप जो होता है आपके अंदर इंसर्ट होता है तो उससे ब्लड बाहर नहीं निकलने के चांसेस नहीं जाते हैं और लीकेज की तो समस्या ही नहीं होती है।
हो सकता है कि आप अपने लिए सही पैड साइज़ न चुन रही हो, अपने फ्लो और बॉडी टाइप के हिसाब से पैड चुनें। शुरुआत के दो दिन आप कपड़े वाले पैड से दूर रहें। ऐसे पैड को बार बार चेंज करना एक अच्छी आदत है और आपको इसे ज़रूर फॉलो करना चाहिए। चार पाँच घंटे के बाद आपको पैड बदल ही देना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।